Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे LIKHITHA INFRASTRUCTURE के बारे में। तो इसको एज अ breakout स्टॉक हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी कुछ समय पहले ही डिस्कस किया था तो बहुत ज़्यादा फंडामेंटल्स पर नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी हाईलाइट से लेते हैं ताकि जो लोग नए लोग आ रहे हैं उनको समझ में आ जाए कि यहाँ पे हम लोग क्या खरीद रहे हैं। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं। LIKHITHA INFRASTRUCTURE market capitalisation wise देखेंगे तो 1000 करोड़ मतलब एक स्मॉल कैप रेंज में आ जाती है। यहाँ पे कंपनी का एक तरह से देखा जाए तो इंफ्रास्ट्रक्चर सेगमेंट में, जो कि नाम से ही समझ में आ जाएगा, और इसमें हम लोग को रिसेंटली इस बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर अलग से पैसा एलोकेट हुआ है। अब यहाँ पे देखेंगे इनका क्या एग्जैक्टली बिजनेस है, क्या बिजनेस वर्टिकल है इन लोग का। तो यहाँ पे देखेंगे ऑयल एंड गैस पाइपलाइंस बिछाने का इनका काम है, और मतलब, अ, सिटी गैसेस के लिए भी है, और, अ, बाहर मतलब जो दूसरे कंट्री से अपने कंट्री से गैस जो, अ, आती है उसका भी डेवलपमेंट करते हैं। और दोनों ही, अ, सिटी गैस और मतलब देखा जाए तो, अ, इंटरनेशनल बॉर्डर से जो कनेक्ट होते हुए अंदर आती है अपने देश के अंदर, उन दोनों ही पाइपलाइंस की सर्विसेज भी करती हैं। तो इससे क्या होता है, एक स्ट्रीम ऑफ रेवेन्यू भी हम लोग को बन जाता है। मतलब ये नहीं कि कल को अगर ऑर्डर्स आना बंद हो गए तो इनका बिजनेस बंद हो जाएगा या रेवेन्यू अचानक से ठप हो जाएगा। इससे होता क्या है सर्विस प्रोवाइड करने से कि एक लॉन्ग स्ट्रीम रेवेन्यू हम लोग की बन जाती है, क्योंकि कल को हमेशा कुछ ना कुछ तो कहीं ना कहीं खराबी आती ही रहती है, तो कल को वहाँ सर्विस देके भी पैसे कमाए जा सकते हैं। अब यहाँ के स्टॉक की पीई देखेंगे, इंडस्ट्री की पीई से तो वो कम है। बुक वैल्यू करंट प्राइस में यहाँ पे ठीक ठाक डिफरेंस है, बट बहुत ज़्यादा नहीं है। मतलब, अ, वो इस तरह नहीं कहेंगे कि बाय नहीं किया जा सकता, इस रेंज में नहीं है। मतलब कहेंगे कि फेयर वैल्यू हम लोग को यहाँ पे मिल रही है। Return on capital employed, return on equity ठीक ठाक है यहाँ पे, मतलब ठीक ठाक नहीं बहुत अच्छी है। 15% के आसपास हम लोग अच्छा मानते हैं, यहाँ पे 35 और 26 मिल रही है। और ये जो वैल्यूएशन है उसको कहीं ना कहीं जस्टिफाई कर देती है इसकी सेल्स 22% से यहाँ पे ग्रो कर रही है, प्रॉफिट ग्रोथ 39%, मार्जिन भी कंपनी की काफ़ी अच्छी है, डिविडेंड भी कंपनी ठीक ठाक पे कर रही है। सी ए जी आर ग्रोथ मतलब कंपाउंड, अगर कंपाउंडिंग हम लोग ग्रोथ की बात करें तो 42.7% से हर साल ये ग्रो कर रही है, जो कि अच्छे नंबर्स हैं। डेट और इक्विटी की बात करें यहाँ पे तो डेट यहाँ पे इनके है ही नहीं, मतलब एक डेट फ्री कंपनी है। आप लोगों को एक और बेनिफिट मिल रहा है यहाँ पे। सेल्स की अगर बात करें तो लगातार यहाँ पे पिकअप होता है हम लोग को दिख रहा है। हर साल यहाँ पे देखेंगे 91, 20, 250, 330 लगातार यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। और दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट अभी आ चुका है यहाँ पे आप लोग के सामने है। दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स में भी आप लोग को सेल्स के अंदर एक एक्सपेंशन मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही स्टेबल है, मतलब ऐसे सिचुएशन के अंदर जहाँ पे जब मतलब कंपनीज की मार्जिन लगातार गिर रही थी, पिट रही थी, उसका उस समय के अंदर भी यहाँ पे मार्जिन देखोगे तो बनी हुई है। ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। स्ट्रेंथ किस तरह से कि यहाँ पे जो ये मतलब प्रोडक्ट्स अपने बेच रहे हैं, सर्विसेज बेच रहे हैं, वो और कोई ऐसा सर्विसेज नहीं बेच पा रहा है, क्योंकि डिमांड है तभी यहाँ पे मार्जिन है। अगर डिमांड कम होगी तो ज़बरदस्ती उन लोग को अपना वो कम करना पड़ेगा प्राइसेस, और वो होगा मार्जिन कम करके। तो मार्जिन यहाँ देखा जाए तो अच्छी है। नेट प्रॉफिट वाइज देखें तो लगातार हम लोग को बढ़ते हुए मिल रही है। Cash flow from operation positive है। शेयर होल्डिंग पैटर्न 74 से 70% आया है, बस थोड़ा सा प्रमोटर्स की होल्डिंग में 4% से कमी आई है। बाकी देखा जाए तो अभी भी प्रमोटर्स की होल्डिंग मेजॉरिटी में है, 70% इज गुड इनफ।
अब आते हैं चार्ट्स पे। चार्ट्स पे देखेंगे लिस्ट होने के बाद एक रनअप मिला था हम लोग को, उसके बाद यहाँ पे होल्ड लिया है इसने, यहाँ पे अभी देखा जाए तो होल्ड लिया है। फिर यहाँ पे होल्ड करने के बाद थोड़ा सा हम लोग को ये 2021 में हुआ था, 2021 के बाद एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाया है और फिर यहाँ से एक हम लोग को breakout मिल रहा है। breakout मिलने के बाद थोड़ा सा तो ये नीचे आया था, उसके बाद एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बनाया था जिसका breakout आज मिला हम लोग को। वॉल्यूम थोड़ी सी कम है यहाँ पे, लेकिन फिर भी देखा जाए तो एक नौ परसेंट का रनअप मिला था। ये तो हम लोग पिछले बार ही डिस्कस कर लिए थे कि ये ट्रायंगल को वॉच लिस्ट पर डाल लेना, जैसे ही ये ट्रायंगल ब्रेक करता एक हम लोग को यहाँ पे पोजीशन ऐड करनी पड़ेगी। अब पहला टारगेट आप लोग का इन वाले लेवल्स तक का, और इसको भी ब्रेक कर लेता है तो पंद्रह परसेंट और इजीली हम लोग यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल अभी स्टॉप लॉस हमसे पूछो तो यहाँ पे हम लोग का स्टॉप लॉस जो लोग पहले से बाय करके रखे हैं और जो अभी बाय करेंगे उनको भी यहीं स्टॉप लॉस देना पड़ेगा, उससे नीचे लगाने का ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, क्योंकि उसके पहले और कोई स्विंग नहीं है। तो अगर रीटेस्ट करने आती है तो डेफिनेटली इसको आप लोग यूज़ करना अपने पोजीशन ऐड करने में। और मार्केट के अंदर देखा जाए तो थोड़ा सा देखे निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर भी शायद थोड़ा बहुत breakout मिल जाए, तो अगर वहाँ से निफ्टी बैंक निफ्टी पे सपोर्ट कर देती हैं तो और तेज़ी से हम लोग को ये अपने टारगेट की तरफ जाता हुआ मिल सकता है। इन्वेस्टमेंट पर्पज से पूछो तो डेफिनेटली इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, तो वहाँ पे हम लोग एक ऐड ऑन कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर अपने पोर्टफोलियो में अगर आप लोग रखते हो तो। अगर नहीं प्रेफर पसंद करते हो क्योंकि थोड़ा सा सिक्लिकल आ जाता है वो हम समझते हैं, तो अगर नहीं रखना प्रेफर करते हो तो कोई बात नहीं, क्योंकि अगर रखते हो तो एक अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी इसके अंदर मिल सकती है इस कंपनी के अंदर, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को अच्छी ग्रोथ मिल रही है सेल्स के अंदर भी, नेट प्रॉफिट के अंदर भी। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना। मिलेंगे अगले वीडियो में। Okay bye.